Welcome to my YouTube channel Genius Study 2.0 पर। दोस्तों आज की इस वीडियो हम SSC GD के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं जो आप सभी के एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड होंगे। तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, एक भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है। दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दिया है, अगर आप ये पीडीएफ फ्री में मुफ्त पाना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाइएगा, आपको वीडियो के साथ साथ में फ्री पीडीएफ मिलता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि पांडव राजवंश का वर्णन सर्वप्रथम किसने किया था। दोस्तों अगर आपको किसी भी प्रश्न का आंसर पहले से पता है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि पांड्य राजवंश का वर्णन जो फ्रेंड्स है सर्वप्रथम किया था मेगास्थनीज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू है कि निम्नलिखित में से कौन होयसाल राजवंश की पहली राजधानी थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों निम्नलिखित में से कौन होयसाल राजवंश की पहली राजधानी थी? तो राइट आंसर हो जाएगा friends option number A Vellore. Next question बताएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर तीन है कि बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो मेरे प्यारे दोस्तों बंगाल के जो पहले गवर्नर जनरल थे वो थे लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Lord Warren Hastings. Next question बताएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर है कि बादामी के चालुक्य राजवंश के संस्थापक कौन थे? चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों बादामी के चालुक्य राजवंश के संस्थापक की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पुलकेशन। कौन थे? Pulakeshin. Friends question number five पूछा गया है कि सातवाहन राजवंश के संस्थापक कौन थे? दोस्तों क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे दोस्तों सातवाहन राजवंश के संस्थापक की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा option number A Simuka. Next question बताइएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि निम्नलिखित में से किस चोल राजा ने चिदम्बरम मंदिर के शिव पर तमिल भजन लिखा था? देखिएगा क्वेश्चन एग्जाम लेवल का मैं करा रहा हूं, तो वीडियो को स्किप नहीं करना, अंत तक देखना है और लास्ट में आप लोग अपना स्कोर जरूर बताना कि आपके इन 40 प्रश्नों में से कितने राइट आंसर होते हैं। बीच बीच में मैं क्वेश्चन भी आप सभी से पूछता रहूंगा जिनका राइट आंसर भी आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि निम्नलिखित में से किस चोल राजा ने चिदम्बरम मंदिर के शिव पर तमिल भजन लिखा था? तो राइट आंसर हो जाएगा अरिंजय चोला। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Next question बताएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सेवन कि मराठों में राष्ट्रवाद की भावना भरने में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी? मराठों में राष्ट्रवाद की भावना भरने में महत्वपूर्ण भूमिका जो फ्रेंड्स निभाई थी वो गुरु रामदास ने। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Number आठ है कि 1646 ईस्वी में शिवाजी ने सर्वप्रथम किस किले पर अधिकार किया था?
तो फ्रेंड्स राइट आंसर की अगर हम बात करें तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा तोरण, यानी कि 1646 ईस्वी में शिवाजी ने सर्वप्रथम तोरण किले पर अधिकार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 9 है कि 22 जून 1665 को पुरंदर की संधि किनके बीच संपन्न हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए फटाफट से राइट आंसर आना चाहिए। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा शिवाजी और जयसिंह के बीच में। इस प्रश्न का friends option B right answer हो जाएगा कि 22 जून 1665 को पुरंदर की संधि जो फ्रेंड्स हुई थी वो किनके बीच में संपन्न हुई? तो शिवाजी और जयसिंह के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 10 है कि किस नदी को तेल नदी के नाम से भी जाना जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नाइजर नदी को। नाइजर नदी को जो फ्रेंड्स है तेल नदी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 11 कि गंगा तथा मिसिसिपी नदियों का डेल्टा किस प्रकार का डेल्टा माना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा प्रगतिशील डेल्टा। इस प्रश्न का friends option D right answer हो जाएगा प्रगतिशील डेल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन सभी फ्रेंड्स बताएंगे क्वेश्चन नंबर 12 है कि निम्नलिखित में से किसे पांच सागरों का पत्तन कहा जाता है? चलिए सभी फ्रेंड्स का राइट आंसर आना चाहिए। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा निम्नलिखित में से किसे पांच सागरों का पत्तन कहा जाता है? तो मैक्सिको को कहा जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 13 कि कौन सा मेघ वायुमंडल में सर्वाधिक ऊंचाई पर निर्मित होता है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पश्चाप मेघ। जो फ्रेंड्स ये पश्चाप मेघ है ये वायुमंडल में सर्वाधिक ऊंचाई पर निर्मित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 14 है कि नदी के अपरदन से बनी स्थलाकृति इनमें से कौन सी है? तो फ्रेंड्स नदी के अपरदन से बनी स्थलाकृति इनमें से कौन सी है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गार्ज। ध्यान से देख लीजिएगा, option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 15 की भारत में सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी कौन सी है? चलिए इस प्रश्न का राइट आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जितने भी फ्रेंड्स इस वीडियो को यहां तक देखा है, चलिए फटाफट से आप लोग इस प्रश्न का राइट आंसर बताएंगे कि भारत में सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी कौन सी है। और दोस्तों हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना मत भूलिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा उस ग्रुप में जुड़ते रहिए क्योंकि आपके बेनिफिट होगा अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ेंगे, फ्री में आपको पीडीएफ मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 16 कि कौन सी नदी अमरकंटक के पठार से निकलती है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी। नर्मदा नदी जो फ्रेंड्स है ये अमरकंटक के पठार से निकलती है। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 17 पूछा गया कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ऑप्शन है नर्मदा, बी गोदावरी, सी महानदी और ऑप्शन डी कावेरी।
तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी जो फ्रेंड्स है वो है गोदावरी। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 18 है कि भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर इनमें से कौन सी है? तो फ्रेंड्स भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर जो है वो है इंदिरा गांधी नहर। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 19 है कि निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे बड़ा सिंचाई संयंत्र है? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी नहर। इस प्रश्न का फ्रेंड्स भी राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इंदिरा गांधी नहर। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 20 आप सभी के स्क्रीन पर पूछा गया है कि पंजाब में बड़ी संख्या में अल्पा वन नहर जो है इनमें से जल कहाँ से आता है? तो इनमें जो फ्रेंड्स जल आता है वो आता है सतलज नदी से। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. दोस्तों अगर आपको किसी भी प्रश्न में डाउट होता है, थोड़ा भी अगर किसी भी प्रश्न में डाउट आपको लगता है तो आप लोग बेझिझक होकर कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 21 पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किन नदी समूहों का तिब्बत में जन्म होता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ब्रह्मपुत्र, सिंधु और सतलज। तो इस प्रश्न का friends option A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 22 है कि निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य तोड़वाओं का निवास स्थान है? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तमिलनाडु का। ध्यान से देख लीजिएगा, क्वेश्चन को समझिएगा, फिर राइट आंसर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 23 कि चेंचू जनजातियां निम्नलिखित में से किस प्रदेश की वासी हैं? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश की, option number A. Next question बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 24 है कि निम्नलिखित में से वह राज्य संघ राज्य क्षेत्र कौन सा है जिसमें कोई अभिज्ञात जनजाति समुदाय नहीं है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा दिल्ली। इस प्रश्न का friends option D right answer हो जाएगा दिल्ली।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 25 की जब प्रकाश के लाल, हरा व नीला रंगों को समान अनुपात में मिलाया जाता है तो कौन सा रंग प्राप्त होगा? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि बी सफ़ेद रंग प्राप्त होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 26 है कि वह वर्णक जो वानस्पतिक को पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाता है वह कौन सा है? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि कैरोटीनोइड। इस प्रश्न का फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 27 है कि कांच निम्नलिखित में से किसका एक मिश्रण है? तो मेरे प्यारे दोस्तों कांच निम्नलिखित में से किसका एक मिश्रण है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बालू और सिलिकेट का। दोस्तों हम अपनी वीडियो में लाइक एंड शेयर करने के बारे में कम बोलते हैं, तो आप लोगों का फर्ज है कि अपने मन से इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 28 है कि सर्वाधिक कठोर तत्व निम्न में से कौन सा होता है?
तो फ्रेंड्स पूछ रहा है कि सर्वाधिक कठोर तत्व निम्न में से कौन सा होता है? तो आप लोग कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी टंगस्टन। अगर आपसे यहाँ पे पूछता कि सर्वाधिक कठोर पदार्थ कौन सा होता है तो आप हीरा बता सकते थे, लेकिन तत्व पूछ रहा है तो टंगस्टन राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना, इससे आपकी हमारी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 29 है कि वायुमंडल में ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना होता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि वायुमंडल में ऑक्सीजन का प्रतिशत जो फ्रेंड्स है 21% होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 30 की निम्न में से सबसे भारी धातु कौन सी होती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा कि निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन सी होती है, तो राइट आंसर हो जाएगा यूरेनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 31 है कि डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन जो फ्रेंड्स है कौन वर्ग ने किया था। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करिए, और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना, इससे आपको हमारी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त होगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।